गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। बेटा अपना पी ब्लॉक में ग्रुप 15 एंड 16 हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। उस पर प्रीवियस 40 इयर्स के क्वेश्चंस भी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। अपने नेक्स्ट ग्रुप की साइड बढ़ते हैं बेटा, that is group 17, जो है ग्रुप 17, ठीक है। बात मैं वही पीरियोडिक प्रॉपर्टीज की करूं तो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज हम इलेवेंथ में भी पढ़े थे, इंडिविजुअली हमने ग्रुप 15 16 में भी पढ़ी। तो वो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज आपको जो नोट्स में दूंगा ग्रुप 17 के, उनमें एक बार रिवाइज कर लेना। मैं कंपाउंड से स्टार्टिंग कर रहा हूं, जिसमें मेरा पहला कंपाउंड है फ्लोरीन। फ्लोरीन, ठीक है। पहले कंपाउंड की आज स्टडी करते हैं फ्लोरीन, जिसको मैं यहाँ पे डिनोट कर रहा हूँ F2 से, ठीक है, जिससे, जिसको डिनोट कर रहे हैं हम लोग F2 से। अब हमें इस F2 की वही दो चीजें पढ़नी है, one is preparation and another is properties. Preparation and properties पढ़नी है मुझे F2 की। तो सबसे पहले हम लोग इसकी preparation देखते हैं कि इसको प्रिपेयर कैसे करेंगे। Preparation of F2। बेटा fluorine is prepared by electrolysis of fused salt KHF2। KHF2 मैंने कौन सी कैटेगरी में रखा, एक फ्यूज्ड साल्ट है। इसका अगर हम इलेक्ट्रोलाइसिस करा दें, इलेक्ट्रोलाइसिस आपको पता होगा, electro means electricity, lysis means breakdown, है ना। इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से हम इसका क्या करा दें, ब्रेकडाउन करा दें, तो आपका फ्लोरीन बन सकता है, है ना। तो it is prepared by electrolysis of fuse salt that is KHF2, जिसको हम लोग फर्मी साल्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? <clears throat> Fermi salt, F E R M Y S A L T, Fermi salt के नाम से भी इसको जानते हैं। तो कैसे इसका इलेक्ट्रोलाइसिस कराएंगे, कैसे रिएक्शन प्रोसीड होगी, वो देखते हैं कि अगर मैं KHF2 का ब्रेकडाउन करता हूं तो ये किसमें टूटेगा बेटा, K positive plus H positive plus two F negative, K positive plus H positive plus two F negative. मैंने यहाँ पे इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करा दिया, है ना। दो यूनिट पॉजिटिव चार्ज रिलीज हो रहा है, दो यूनिट नेगेटिव चार्ज रिलीज हो रहा है, मतलब आपका जो टोटल ओवरऑल कंपाउंड है, जो फर्मी साल्ट है, वो क्या है, न्यूट्रल है, है ना। इसका मतलब रिएक्शन हमारी, जो रिएक्टेंट है हमने उसका सही ब्रेकडाउन किया है, ठीक है भाई। उसके बाद अब देखते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस है तो ऑब्वियस सी बात है एनोड कैथोड की रिएक्शन भी होंगी। तो एट कैथोड, कैथोड के ऊपर क्या होगा सबसे पहले हम लोग वो देखते हैं। अब कैथोड के ऊपर आपको पता है कि सेल कोई भी हो, कैथोड के ऊपर हमेशा क्या होता है, रिडक्शन होता है। और रिडक्शन का मतलब क्या होता है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, है ना। तो हम क्या करेंगे, ये जो टू एच पॉजिटिव है, ये एच पॉजिटिव है, इसको मैं इसके दो आपके पार्टिकल्स लूंगा, दो आयंस लूँगा एच पॉजिटिव के। अब ये जो टू एच पॉजिटिव है, इसको स्टेबल होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए? एच पॉजिटिव का मतलब क्या है कि इसने एक इलेक्ट्रॉन का लॉस कर रखा है। अब टू एच पॉजिटिव है मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स का लॉस कर रखा है और कैथोड के ऊपर रिएक्शन हो रही है, मुझे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन कराना है, मींस रिडक्शन कराना है, तो मैं इसको क्या करूँ, दो इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड कर दूँ। और जैसे ही मैं इसको दो इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करूँगा, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, H two में कन्वर्ट हो जाएगा। This is the reaction which take place at cathode, है ना। अब मुद्दा ये है कि दो इलेक्ट्रॉन आए कहाँ से, ये दे-, दो इलेक्ट्रॉन आए होंगे भाई एनोड से, है ना। तो एनोड की रिएक्शन देखते हैं साथ में। एनोड से क्यों आए होंगे, क्योंकि एनोड के ऊपर क्या होता है बेटा, हमेशा ऑक्सीडेशन होता है, सेल कोई भी हो, और ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे जो ये टू एफ नेगेटिव है हमारा, ये क्या करेगा, F2 में कन्वर्ट होके दो इलेक्ट्रॉन्स का लॉस कर देगा, है ना। टू एफ नेगेटिव का मतलब क्या है कि इसके पास दो इलेक्ट्रॉन एक्सेस में है, एक नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन गेन कर रखा है, दो एफ नेगेटिव है मतलब टोटल दो इलेक्ट्रॉन्स गेन कर रखे हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन कर रखे हैं, तो इसने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन्स का बेटा लॉस कर दिया। ये दो इलेक्ट्रॉन्स किसने लिए, एच पॉजिटिव ने लिए, और किसमें कन्वर्ट हो गया, H2 में कन्वर्ट हो गया। तो ये था overall electrolysis of K H F two, है ना। एनोड कैथोड की रिएक्शंस हमने यहाँ पे अलग-अलग करके लिखी हैं। के एच एफ टू को क्या बोलते हैं बेटा, फर्मी साल्ट बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एनोड के ऊपर आप देख रहे हो क्या बन गया, F2 बन गया है, जिसकी preparation हमें करानी थी, ठीक है। क्या बन गया है भाई, F2 बन गया है, जिसकी preparation हम लोग पढ़ रहे हैं। तो this is the method to prepare F2 from K H F two, ठीक है। अब ये जब हम इलेक्ट्रोलाइसिस का प्रोसेस कराएँगे तो कौन-कौन सी बातों का हमें यहाँ पे ध्यान रखना है, वो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ। दो पॉइंट्स का ध्यान रखना है बेटा। पहला पॉइंट है electrolyte must be absolutely dry, है ना। इलेक्ट्रोलाइट जो है आपका, electrolyte must be absolutely dry, एकदम सूखा हुआ होना चाहिए इलेक्ट्रोलाइट आपका। इसकी वजह क्या है, अगर ये सूखा हुआ नहीं होगा तो H2O react कर जाएगा, H2O react कर जाएगा F2 के साथ, और वो भी एक्सप्लोजिव रिएक्शन होगी, है ना। तो इसलिए क्या बोलते हैं कि electrolyte must be absolutely dry, एकदम इलेक्ट्रोलाइट आपका सूखा हुआ होना चाहिए, otherwise H2O will react with F2 violently, ठीक है बेटा। आपका H2O किसके साथ रिएक्ट कर जाएगा, F2 के साथ रिएक्ट कर जाएगा। दूसरी प्रिकॉशंस, प्रिकॉशंस जो हमें ध्यान में रखनी है वो है कि F2 must be free from HF, otherwise it associates to form HF2। ये कह रहा है कि जो F2 है must be free from, must be free from H F. जो F2 है आपका वो उसका HF से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, अदरवाइज ये दोनों भी पास में आ गए तो ये इसके साथ कंबाइन होके HF2 बना लेगा। क्या बना लेगा बेटा? HF2 बना लेगा। ठीक है बेटा, तो इस बात को ध्यान में रखना, F2 must be free from HF and electrolyte must be absolutely dry. दोनों का रीजन मैंने साथ में दे दिया है कि ऐसा क्यों होना चाहिए। तो preparation रिएक्शन में इसके ऊपर आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनते हैं बेटा बोर्ड लेवल के, ठीक है, इसलिए इन दोनों पॉइंट्स को ध्यान में रखना है। और preparation रिएक्शन में फर्मी साल्ट से हम लोग कैसे F2 को प्रिपेयर करेंगे ये आपको दिमाग में रखना है। ठीक है बेटा, उसके बाद देखते हैं इसकी प्रॉपर्टीज। उसके बाद देखते हैं बेटा F2 की प्रॉपर्टीज। ये पहली प्रॉपर्टीज है, it is a pale yellow gas with pungent smell. ये एक पेल येलो गैस होती है बेटा पंजेंट स्मेल के साथ। ठीक है, दूसरी प्रॉपर्टी है ये जिनोन के साथ रिएक्ट करके XeF2, XeF4 और XeF6 जैसे कंपाउंड्स बनाती है, है ना। ये हम लोग ग्रुप 18 में तीनों को डिटेल में हम लोग पढ़ चुके हैं कि XeF2 क्या होता है, XeF4 क्या होता है, XeF6 क्या होता है, क्या इनकी स्ट्रक्चर होती है, क्या इनकी प्रॉपर्टीज होती है। तो हम फ्लोरीन की प्रॉपर्टी में डालेंगे इस पॉइंट को कि ये जिनोन के साथ रिएक्ट करके xenon difluoride, xenon tetrafluoride and xenon hexafluoride बनाते हैं। ठीक है, पहली प्रॉपर्टी क्या रखेंगे, पेल येलो गैस होती है विद पंजेंट स्मेल। ठीक है भाई, तीसरी प्रॉपर्टी है कि ये फ्लोरीन के, अ, वाटर के साथ रिएक्ट करके it reacts with water और ये O2 और O3 release करने की टेंडेंसी रखती है, है ना। ये वाटर के साथ रिएक्ट करके बेटा O2 and O3 release करने की भी टेंडेंसी रखती है। ठीक है, चौथी प्रॉपर्टी है, चौथी प्रॉपर्टी है यहाँ पे except oxygen and nitrogen it reacts with all non metals at room temperature. Oxygen और नाइट्रोजन को छोड़ के, है ना, इनका जो केस है वो ऑन रहेगा। ऑन मीन्स याद रह जाएगा आपके कि O means oxygen, N means nitrogen, इनका केस ऑन रहेगा भाई। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को छोड़ के ये लगभग नॉन, लगभग सारी नॉन मेटल्स के साथ रूम टेम्परेचर पे रिएक्ट कर जाती है, है ना, रूम टेम्परेचर पे रिएक्ट कर जाती है। ठीक है, ध्यान रखनी है ये बात। कौन रिएक्ट कर जाती है बेटा? फ्लोरीन रिएक्ट कर जाती है। ठीक है, उसके बाद फिफ्थ जो इसकी प्रॉपर्टी है वो हम देखते हैं कि एल्कली मेटल्स के साथ ये कैसे रिएक्ट करती है। अगर मैं F2 को रिएक्ट करा दूँ NaOH के साथ, एल्कलीज के साथ इनकी रिएक्शन देखते हैं, बेस के साथ इनकी रिएक्शन देखते हैं। F2 को अगर मैं रिएक्ट करा दूँ NaOH के साथ, और यहाँ पे NaOH आपका कोल्ड और डाइल्यूट है बेटा, ध्यान रखना NaOH cold और डाइल्यूट है, तो प्रोडक्ट जो यहाँ पे बनेगा वो रहेगा NaF plus O F two, N A F plus O F two. और दूसरी रिएक्शन अगर मैं F2 का रिएक्शन कराता हूं एल्कली मींस NaOH के साथ ही, लेकिन अब की बार ये NaOH हॉट और कंसंट्रेटेड है तो यहाँ पे प्रोडक्ट बदल जाएगा। रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखनी है। NaF plus O two ये प्रोडक्ट बनेगा, है ना। F2 की कोल्ड NaOH और हॉट NaOH दोनों के साथ जो ये अलग-अलग रिएक्शंस हैं, इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं, दोनों को दिमाग में सेट करना है भाई कि F2 अगर NaOH के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, NaF plus O F two, और अगर ये हॉट NaOH के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, NaF plus O two. ठीक है, इसकी बेटा एक और प्रॉपर्टी पढ़ते हैं जो कि लास्ट प्रॉपर्टी है कि reacts with other halogens, it reacts with, reacts with other halogens, reacts with other halogens forming interfluorides, forming interfluorides, है ना। देखो यहाँ पे आप इंटरफ्लोराइड्स भी बोल सकते हो और हम ये भी कह सकते हैं कि ये inter halogen, inter halogen compound बनाता है, है ना। इंटर हेलोजन कंपाउंड का मतलब क्या है बेटा कि हेलोजन रिएक्ट होगा हेलोजन के साथ ही, ठीक है। आपस में दो हेलो, इंटर का मतलब होता है between, between halogens, compound between halogens, उसका मतलब हो गया इंटर हेलोजन कंपाउंड, ठीक है। तो ये कह रहा है कि फ्लोरीन रिएक्ट करता है अदर हेलोजन्स के साथ और ये क्या बनाता है, इंटरफ्लोराइड्स, और we can say inter halogen compounds बनाते हैं। तो इंटर हेलोजन कंपाउंड आगे भी आएँगे बेटा, आपको दिमाग, ये जो नाम है ये दिमाग में सेट कर लेना है। इंटर हेलोजन का मतलब क्या होता है, इंटर का मतलब होता है बिटवीन और हेलोजन का मतलब होता है आपको पता ही है ग्रुप 17 के एलिमेंट्स और कंपाउंड्स, हेलोजन्स के बीच में जो कंपाउंड्स बनेंगे, means halogen will react with halogen. Example देखते हैं एक इंटरफ्लोराइड का, अगर ये I2 के साथ रिएक्ट करता है कौन, F2, तो कंपाउंड जो आपका बनेगा यहाँ पे बनेगा I F five, ठीक है बेटा। और अगर ये I2 के साथ रिएक्ट करता है फ्लोरीन ही, लेकिन फ्लोरीन अब की बार मैं एक्सेस में ले लूं तो यहाँ पे जो कंपाउंड बनेगा वो बनेगा I F seven. और बेटा I F seven की स्ट्रक्चर बोर्ड में एक बार पूछी भी हुई है, ठीक है, अपनी कॉपी में स्ट्रक्चर ड्रॉ करने की कोशिश भी करना। तो बेटा ये है कि react with other halogen forms inter halogen compounds, means आपके सामने है I F five और I F seven, क्या है ये इंटर हेलोजन कंपाउंड्स या इंटर फ्लोराइड्स बना रहा है, ठीक है। ये इसकी लास्ट प्रॉपर्टी थी, ये था आपका टोटल फ्लोरीन। उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे बेटा क्लोरीन एंड ब्रोमीन, ठीक है। और तब तक आप इस फ्लोरीन वाले लेक्चर को यूट्यूब पे कंप्लीटली अच्छे से देख लें, इसको याद कर लें, इसके नोट्स बना लें, ठीक है। मैं एक बार रिकैप कर दे रहा हूँ इसकी प्रॉपर्टीज को। पेल येलो कलर, with pungent smell, xenon के साथ कंपाउंड बनाता है, H2O के साथ रिएक्ट करके ऑक्सीजन ओजोन रिलीज कर सकता है। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के साथ ये रिएक्ट नहीं करता है, अदर नॉन मेटल्स के साथ रूम टेम्परेचर पे इजीली रिएक्ट करता है। और यहाँ पे फ्लोरीन की कोल्ड NaOH और हॉट NaOH के साथ रिएक्शन ध्यान में रखनी है। और बेटा जो K H F2 से हमने इसकी preparation की है, preparation from Fermi salt, वो आपको इलेक्ट्रोलाइसिस मेथड से की है। कैथोड एनोड की रिएक्शंस आपको अच्छे से दिमाग में रखनी है और ये रिएक्शन प्रोसीड कराते वक्त क्या प्रिकॉशंस हमें यूज करनी है वो दोनों प्रिकॉशंस भी आपको अपनी कॉपी में नोट कर लेनी है बेटा। ठीक है बेटा, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं क्लोरीन के साथ। तब तक फ्लोरीन के प्रॉपर जो मैंने जितना पढ़ाया है इसको याद कर लें और इसके नोट्स बना लें। ठीक है, thank you.